ग्रीस के शहर एथेंस की सबसे पहली ऑफिशियल मस्जिद से जुड़ी हुई है। ग्रीस, जिसे यूनान भी कहा जाता है, उसकी राजधानी एथेंस में सौ साल से अधिक अरसे के बाद पहली बार सरकार की तरफ से बनाई गई सबसे पहली मस्जिद आम लोगों के लिए खोल दी गई है। एथेंस में मुस्लिम रहते हैं, लेकिन उनके लिए कोई ऑफिशियल मस्जिद नहीं थी और लोग अपने अपने सहूलत के हिसाब से जमा होकर नमाज अदा करते थे। जबकि एथेंस की इस मस्जिद का तामीरी काम 1890 में शुरू हो चुका था, लेकिन ज़्यादातर क्रिश्चियन आबादी और उनका दबदबा होने की वजह से और कुछ पॉलिटिकल विरोध के चलते उस मस्जिद के कंस्ट्रक्शन में देरी हुई। चौदह साल पहले भी इस मस्जिद को ओपन किया गया था, लेकिन फिर किन्हीं वजूहात की वजह से बंद कर दिया गया था। अब आम लोगों के लिए मस्जिद को खोल दिया गया है। मस्जिद के ज़िम्मेदार हैदर आशिर ने कहा कि एथेंस में रहने वाले मुस्लिम कम्युनिटी के लिए ये एक तारीख़ी लम्हा है। हम काफ़ी वक्त से इस मस्जिद का इंतज़ार कर रहे थे। जबकि मस्जिद के डिज़ाइन और गुंबद ना होने को लेकर एथेंस के कुछ मुसलमान अपनी नाराज़गी का इजहार कर रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन, मुसलमान होने के नाते हमें हर मामले में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। आज हमारे समाज में ऊंची आलीशान और डिज़ाइन वाली मस्जिदें बनाने की तो काफ़ी फ़िक्र होती है, पर मस्जिद में नमाजियों की फ़िक्र नहीं होती। जबकि मस्जिद की तामीर का असल मकसद अल्लाह की इबादत करना है। अगर मस्जिद में डिज़ाइन वगैरह ना हो तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हमें सबक मिलता है कि उस वक्त मस्जिदों के डिज़ाइन वगैरह नहीं होते थे। मोहतरम नाज़रीन, पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मस्जिदें कच्ची होती थीं और सजदे मिट्टी पर करते थे, लेकिन उनका ईमान काफ़ी मजबूत होता था। पर आज हमारी मस्जिदें पक्की होती हैं, लेकिन हमारा ईमान कमज़ोर होता जा रहा है। हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अहम चीज़ पर मेहनत करें। तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में, इस शेर की मिसदाक बन गई हैं हमारी नमाजें। सजदे बेरूह और नमाजें तड़प से खाली हैं।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।